Hello students, my name is Surbhi Tiwari, welcome to Step Up Academy. आज का ये जो वीडियो है इसमें हम क्या कवर करने वाले हैं, तो class 10 साइंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, स्पेशली स्पेशली ये जो आपके एग्जाम्स होने वाले हैं उसके लिए वीडियो है। इसमें हम क्या कवर करने वाले हैं, आपके सब्जेक्ट साइंस में जो physics पोर्शन है उसके पूरे ही इंपॉर्टेंट लॉज, फॉर्मुलेज, ये सारी चीज़ें हम एक वीडियो में कवर करेंगे। मतलब कि ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि इस वीडियो के साथ में आप बहुत सारे आंसर्स दे सकते हैं, प्लस बहुत सारे न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। तो देरी किस बात की, चलिए शुरू करते हैं हमारे सबसे पहले चैप्टर से physics के, जिसका नाम है reflection and refraction, light reflection and refraction. भाई तो चलिए, रिफ्लेक्शन क्या होता है सबसे पहले तो, तो रिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है कि जब भी कोई लाइट रे किसी प्लेन स्मूथ सरफेस पे पड़ती है तो वो बाउंस बैक हो जाती है। क्लियर है? तो इससे रिलेटेड कुछ लॉज हैं कि जो लाइट आती है वो इंसिडेंट रे होती है और जो जाती है वो रिफ्लेक्टेड रे होती है। अगर इनके बीच में आप नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो एंगल कैसा मिलेगा? तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन सबसे पहले हमें पढ़ना होता है। तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या कहता है? The incident ray, reflected ray and the normal all lie in the same plane. सारे के सारे एक ही प्लेन पर लाई करते हैं। Angle of incidence is equal to angle of uh, reflection. Angle of incidence and angle of reflection ये दोनों एक दूसरे के बराबर होना चाहिए, होते ही हैं। क्लियर है? ठीक। इसके बाद हमें क्या पढ़ना था, तो इसके बाद हमने मिरर्स के बारे में पढ़ा, रिफ्लेक्शन के बारे में। तो कॉनकेव मिरर, कॉन्वेक्स मिरर के बाद हमने पढ़ा था मिरर फॉर्मूला। तो मिरर फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, one upon F equals to one by V plus one by U जो है ये आपका मिरर फॉर्मूला है। अब इस मिरर फॉर्मूले में एफ जहां पर फोकल लेंथ होती है, वी होता है आपका इमेज का डिस्टेंस, यू होता है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। तो ये क्या है बच्चों, मिरर फॉर्मूला। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो कि आपको लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन से देखना है वो ये होता है। और कौन सी चीज क्या है ये मैं आपको बता चुकी हूँ। क्लियर है? आगे चलेंगे। अब मिरर फॉर्मूले के बाद होता है मैग्निफिकेशन फॉर्मूला। तो मैग्निफिकेशन फॉर्मूला क्या होता है, m equals to minus V by U. ये याद रखिएगा, मैग्निफिकेशन फॉर्मूला क्या होता है, माइनस वी बाई यू. अब यहाँ पे मैग्निफिकेशन की वैल्यू अगर वन आती है तो सेम साइज आपको इमेज का मिलता है, ठीक है। अगर आपको m की वैल्यू वन से ज़्यादा मिलती है तो मैग्नीफाइड मतलब कि आपकी इमेज से ज़्यादा की आपको इमेज क्रिएट करती है, आपके ऑब्जेक्ट से बड़ी इमेज बनती है। अगर m की वैल्यू वन से छोटी है दैट मीन्स कि आपको मैग्नीफाइड इमेज नहीं है, काफ़ी पॉइंट साइज या छोटी इमेज इस केस में मिलती है। क्लियर है? अब इसके बाद आपको एक और फॉर्मूला याद रखना पड़ता है, क्योंकि we know that कि फोकल लेंथ इक्वल्स टू क्या होता है, फोकल लेंथ होती है r by two, half the radius of curvature. तो इससे हम ये भी लिख सकते हैं कि r equals to two R, R equals to हम यहाँ से टू एफ भी लिख सकते हैं। <coughs> क्लियर है? तो ये आपके दो फॉर्मूलेज हैं। तो mirror formula can be written as, तो मिरर फॉर्मूले को हम और किस तरह से लिख सकते हैं, तो हम मिरर, मिरर फॉर्मूले को one upon U plus one by V equals to two by R से भी लिख सकते हैं। अब एक और फॉर्मूला हम आगे पढ़ेंगे, लेंस फॉर्मूला। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं मिरर फॉर्मूला और लेंस फॉर्मूला में, कंफ्यूज मत होइएगा। मिरर फॉर्मूला पॉजिटिव होता है, ठीक है। क्या साइन लेते हैं हम इसमें? पॉजिटिव साइन लेते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं लेंस फॉर्मूले की, तो उस लेंस फॉर्मूले में आपको पॉजिटिव साइन की जगह पर नेगेटिव साइन ले लेना है। क्लियर है? सो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या थे? Law, the reflection of a light from mirror take place according to the following law. The angle of incidence is equal to the angle of reflection, the incident ray. मतलब कि रिफ्लेक्शन के लॉ तो खैर हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। अब बारी आती है लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन की। तो रिफ्रैक्शन का लॉ क्या कहता है? अब रिफ्रैक्शन क्या होता है कि अगर आप लाइट जो है उसकी स्पीड एक मीडियम में कुछ और होती है, दूसरे मीडियम में कुछ और होती है, या फिर अगर हम बात करें कि जब भी लाइट ट्रैवल करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में तो वो अपने पाथ से डेविएट हो जाती है। किस तरफ डेविएट होती है? अगर रेयर से डेंसर मीडियम में जाती है तो टुवर्ड्स नॉर्मल डेविएट होगी। मतलब अगर आप जिस पॉइंट से वो किसी दूसरे मीडियम में इंसिडेंस कर रही है, पॉइंट से एंटर कर रही है, वहाँ अगर आप नॉर्मल ड्रॉ करें तो उसका जो, अ, वे है, उसका जो पाथ है वो किस तरफ होगा? उस वो टुवर्ड्स नॉर्मल की तरफ बैंड हो जाएगी। अगर वहीं डेंसर से रेयर मीडियम की बात करेंगे तो नॉर्मल से दूर के हट जाती है, है ना, इस तरह से अपने रास्ते से भटक जाती है। तो इस लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन के भी कुछ रूल्स हैं। सबसे पहला रूल नंबर वन क्या है? Incident ray, reflected ray and the normal, ठीक है, all are normal to the surface of separation of the two medium at a point of incidence, all lie in a same plane. हर एक चीज at a point of incident, मतलब जिस पॉइंट पर आकर के ये सारी चीजें मिली है वो सारी चीजें क्या होती हैं, एक ही पॉइंट पर, एक ही सरफेस पर लाई करती हैं, ठीक है। देन उसके बाद सेकंड लॉ जो है वो स्नेल्स लॉ होता है, जिसके according the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of reflection is constant. मतलब कि अगर आप del I upon del R करोगे तो इसको, इससे आपको एक कांस्टेंट मिलता है। क्लियर है? We can write sine I by sine R equals to N two one, where N two one is a constant and it is called as the refractive index of medium 2 with respect to medium 1, ठीक है। किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है? 2 का। किसके रिस्पेक्ट में है? 1 का, ठीक है। एन टू वन मतलब जो पहले लिखा होता है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, लेकिन किसके रिस्पेक्ट में होता है? दूसरे के रिस्पेक्ट में होता है। क्लियर है? तो अगर मीडियम 1 है आपका ये और मीडियम 2 है ये, यहाँ से एंगल आपका आई जा रहा है, यहाँ से आपका आर आपको मिल रहा है, रिफ्रैक्टेड एंगल मिल रहा है, तो sine I by sine R आप कर रहे हो, दैट मीन्स कि आप क्या कर रहे हो, sine I by sine R कर रहे हो, मतलब कि आप यहाँ से आप रिफ्रैक्टेड इंडेक्स निकाल रहे हो, किसका? मीडियम 2 का with respect to medium 1, ठीक है। तो मीडियम 2 का मीडियम 1 के रिस्पेक्ट में आपने ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाला और इसी को ही आप स्नेल्स लॉ कहते हो, ठीक है।
अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला अगर मैं आपको बेहतर तरीके से समझाऊं तो क्या होता है, speed of light in first medium divided by speed of light in the second medium. ठीक है, अगर मुझे क्या निकालना है, सेकेंड मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, ठीक है, या फर्स्ट मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, तो हम किस तरह से निकालेंगे, speed of light in first medium divided by speed of light in the second medium. So refractive index of medium two with respect to medium one is defined as the ratio of speed of light in first medium to the speed of the light in second medium. It is linked to the relative speed of propagation of light in different medium. Clear है? तो सिंपल सी बात है बच्चों कि अगर आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब यही होता है कि कितने एक्सटेंट में कोई लाइट रे जो है वो अपने पाथ से डेविएट हुई है, कितना डेविएट हुई है। तो जितना ज़्यादा आपका, अ, मटेरियल डेंस होता है उतना ज़्यादा ये डेविएट होती है, उतनी कम क्योंकि लाइट की जो स्पीड है वहाँ पर हो जाती है। ठीक है, तो अगर मुझे, अ, दोनों के बीच में, दो मीडियम्स के बीच में कंपैरिजन निकालना है, उनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का रेशियो निकालना है, तो हम कैसे निकालते हैं? तो अगर मान लीजिए मीडियम टू का आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है, ठीक है, किसके रिस्पेक्ट में निकालना है, मीडियम वन के, ठीक है, तो वो कैसे निकलेगा आपका, V one by V two आप कर दीजिए। मान लीजिए कि वी वन आपका पहले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ये दूसरे का है, ठीक है, तो speed of light, uh, V one है और स्पीड ऑफ लाइट वी टू है, तो वी वन क्या है, फर्स्ट मीडियम की स्पीड और वी टू सेकेंड मीडियम की स्पीड है। तो इस तरह से आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका निकाल सकते हैं, आपके, अ, दूसरे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल सकते हैं। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसे कहते हैं, अगर आप एयर और मीडियम के बीच में, है ना, अगर आप वैक्यूम और मीडियम के बीच में या हम कहें एयर और मीडियम के बीच में अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालते हैं तो हम उसे कहते हैं absolute refractive index and which is speed of light in vacuum to the speed of light in the vacuum, sorry medium, है ना। तो C by V is the absolute refractive index. तो इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब एक यहाँ पर एक लाइन लिखी हुई है, उसको ध्यान से देख लेते हैं। If N1 and N2 are the refractive indices of the first and the second medium with respect to vacuum, है ना, वैक्यूम के रिस्पेक्ट में दो मीडियम्स का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है, एक N1 और एक N2। The speed of light in first and second medium is V1 and V2 respectively. तो Snell's law, in Snell's law can be written as, तो हम इस केस में स्नेल्स लॉ को किस तरह से लिख सकते हैं, स्नेल्स लॉ क्या कहता है, sine I upon sine R, है ना, sine I upon sine R क्या होता है, इक्वल्स टू कांस्टेंट। तो स्नेल्स लॉ को हमें इसके रिस्पेक्ट में लिखना है तो हम किस तरह से लिख सकते हैं, sine I upon sine R मतलब V one by V two. अब वी वन क्या है आपका, speed of light in medium one, और दूसरा क्या है, speed of light in medium two है, ठीक है। और यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, N one by N two equals to C है, या हम ये लिख सकते हैं कि सी अपॉन एन वन, ठीक है, ये लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे सी अपॉन एन वन लिख दूँ वी वन की जगह पर, ठीक है, तो यहाँ से मुझे क्या मिल जाएगा, यहाँ से मुझे एन टू मिल जाएगा, यहाँ से मुझे एन वन मिल जाएगा। तो speed light in the first and the second medium is V one and V two respectively. तो स्नेल्स लॉ को आप किस तरह से लिख सकते हो, V one by V two equals to क्या हो जाएगा आपका ये N two by N one. ये एन टू और एन वन क्या है आपके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। वी वन और वी टू क्या है आपके, ये आपकी स्पीड ऑफ लाइट है, किसमें, मीडियम वन में और मीडियम टू में, ठीक है। तो देखो स्पीड ऑफ लाइट और हमने यहाँ पर स्नेल्स लॉ के कॉम्बिनेशन के साथ में वेलोसिटी और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बीच में एक रिलेशन निकाला है। तो ये रिलेशन बच्चों आपको यहाँ से याद रखना है, सिंपल सा ये फंडा है, ठीक है ना। अगर स्पीड ऑफ लाइट है v one upon v two, ठीक है, speed of light in vacuum in medium one divided by medium two, तो यहाँ पर उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखोगे, N two by N one, ठीक। तो ये एक और फॉर्मूला जो है ये न्यूमेरिकल पर्पज से इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। फिर आता है लेंस फॉर्मूला। तो लेंस फॉर्मूला क्या होता है, one by F equals to one by V minus one by U, okay. फिर हमें इसके बाद अगर मैग्निफिकेशन निकालना है तो मैग्निफिकेशन क्या होगा, we by you. Lens के केस में आपको ये याद रखना है। फिर होती है पावर ऑफ लेंस। तो पावर ऑफ लेंस क्या होती है, P equals to one by F dioptre, ठीक है। डायप्टर क्या है, पावर की यूनिट है। अगर मुझे F निकालना है तो वन बाय पी किसमें आ जाएगा, ये मीटर्स में आ जाएगा। दोनों के यूज से आप फोकल लेंथ भी निकाल सकते हैं और पावर भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद एक चीज को समझना है, चाहे आप लेंस फॉर्मूला यूज करें चाहे आप मिरर फॉर्मूला यूज करें, कि किसके साइन को कब आपको पॉजिटिव लेना है कब नेगेटिव लेना है, ठीक है ना। तो कार्टेशियन साइन कन्वेंशन रूल का हम फॉलो करेंगे। कार्टेशियन साइन कन्वेंशन रूल क्या है, कुछ भी नहीं, बस आप जो मैथ्स में फॉलो करते हो वही एक्सेस है। ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव एंड ये नेगेटिव। यहाँ पर इस एक्सेस पर है ना, अगर ये आपकी एक्स एक्सेस है और ये वाई एक्सेस है तो इस पर आप डिस्टेंस देखते हो, क्या चेक करते हो बच्चों, डिस्टेंस, ठीक है ना। और ये वाली एक्सेस पर आप हाइट चेक करते हो। हमें दो ही चीजें है ना, एक पर आपको डिस्टेंस चेक करना होता है और एक पे आपको हाइट चेक करनी होती है। अब देखो डिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि अगर आपने ऑब्जेक्ट को या इमेज को इस साइड पर बनाया हुआ है, ठीक है, तो उसका डिस्टेंस हमेशा कैसा लेना पड़ेगा आपको, ये जो डिस्टेंस है आपको हमेशा नेगेटिव लेना पड़ेगा, क्योंकि ये किस एक्सेस पर है, नेगेटिव एक्सेस पर हो, ठीक है। चाहे इसका डिस्टेंस निकालें आप, चाहे इसका डिस्टेंस निकालो, वो नेगेटिव ही आएगा। अब मान लीजिए कि आपकी इमेज यहाँ पर कहीं पर बन रही है, तो इस केस में आप क्या लेंगे, इसका साइन डिस्टेंस का। इस केस में हम डिस्टेंस का जो साइज है, मैं यहाँ पर डिस्टेंस लिख देती हूँ एक्स की जगह पर, ठीक है, और ये हाइट लिख देती हूँ, है ना, तो इसको आप पॉजिटिव लेंगे। अब देखो हाइट के केस में कैसा, या तो ऑब्जेक्ट आपका ऐसा रहता है या फिर ऐसा रहता है, मतलब या तो सीधा खड़ा रहता है या उल्टा हो जाता है। तो जब सीधा रहेगा तो एरो का डायरेक्शन किसकी तरफ है, पॉजिटिव साइन की तरफ, तो इसको आप पॉजिटिव लोगे। ऐसा है इसका मतलब किस डायरेक्शन में है, नेगेटिव में, तो आपको जो एच डैश है उसको नेगेटिव लेना पड़ेगा। अगर ये एच डैश सीधा है तो इसे पॉजिटिव लेना पड़ेगा। और एच क्या है यहाँ पर आपका, height of the object, H dash क्या है, height of the image. Clear हो गया आपको? बस यही कार्टेशियन साइन कन्वेंशन रूल है। इसी के अकॉर्डिंग आप चाहे हम बात करें किसी मिरर की फोकल लेंथ की, या हम बात करें इमेजेस के डिस्टेंस की, ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस की, या फिर इमेज की ऑब्जेक्ट की हाइट की, उन्हें पॉजिटिव और नेगेटिव कब लेना है, तो इस रूल के अकॉर्डिंग ही हमें लेना होता है। आप चाहे मिरर फॉर्मूले का यूज़ करो, चाहे लेंस फॉर्मूले का यूज़ करो। अब जैसे कि मान लीजिए कि कॉन्केव मिरर है, तो कॉन्केव मिरर के केस में फोकल लेंथ कहाँ होती है, यहाँ होती है, ठीक है। अब आपको मैं बोल रही हूँ कि फोकल लेंथ बताइए इसकी पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी, तो आप कैसे बताएंगे? तो देखो वैसे तो हम नॉर्मली बता सकते हैं, बस यहाँ से आप ग्राफ ड्रॉ कर लो, ठीक है। अब इस ग्राफ के अकॉर्डिंग ये किस साइड पर दिख रही है आपको, किस एक्सेस की तरफ दिख रही है, एक्स एक्सेस पर है, क्योंकि हम डिस्टेंस निकाल रहे हैं। लेकिन क्या है ये एक्सेस, नेगेटिव है, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी इसकी, इसकी जो फोकल लेंथ है वो क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। आई बात समझ में? अब उसी हिसाब से अगर हमने यहाँ पर कॉनकेव कॉन्वेक्स लेंस लिया होता तो कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ कहाँ होती है, यहाँ होती है। अब अगर मैं कार्टेशियन रूल के अकॉर्डिंग चेक करना चाहूँ कि इसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो कैसे समझ में आएगा बच्चों? ये देखो यहाँ पर ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है और ये नेगेटिव है, सॉरी पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो ये पॉजिटिव लाइन पर है, इसका मतलब इसकी फोकल लेंथ कैसी होगी, पॉजिटिव होगी। इसी तरीके से आपको अलग अलग क्वेश्चंस के हिसाब से, अलग अलग पोजीशंस के हिसाब से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस रखनी होती है। जैसे कि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस का साइन रखना होता है। मान लीजिए ये कॉन्केव मिरर है आपका, यहाँ पर मैंने एक ऑब्जेक्ट को प्लेस किया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, जिसकी इमेज मुझे यहाँ कहीं मिल रही है ऐसी, सॉरी यहाँ नहीं, मान लीजिए यहाँ पर रखा होता है एक केस अपना जो एफ और पी वाला होता है, है ना, इमेज कहाँ मिलती है, ऐसी मिलेगी अगर आपको। तो अब मैं आपसे बोलूँ कि बच्चों मुझे ये बताइए कि इसका जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है जिसको आप यू से रिप्रेजेंट करते हो, और ये जो इमेज का डिस्टेंस है जिसे आप वी से रिप्रेजेंट करते हो, उसे आप क्या लोगे, पॉजिटिव लोगे या नेगेटिव लोगे? तो भाई ये कहाँ पर है आपके, ये आपके लेफ्ट साइड पर है और ये आपके राइट साइड पर है। तो राइट वालों को आप क्या लेते हो, आप उन्हें पॉजिटिव लेते हो और लेफ्ट वालों को नेगेटिव। तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी, और इमेज की डिस्टेंस क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। उसी तरीके से मान लीजिए ऑब्जेक्ट यहाँ पर था, है ना, और उसकी इमेज यहाँ पर बन रही है, मान लीजिए ए है और इसकी इमेज है ए डैश, तो इसकी हाइट को क्या लोगे आप, ठीक है, तो इस केस में क्योंकि सीधा है, एरो की डायरेक्शन पॉजिटिव की तरफ है, ये एरो की डायरेक्शन नेगेटिव की तरफ है, तो आपको इस केस में इसे क्या लेना पड़ेगा, इस एच को आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा, एच इक्वल्स टू पॉजिटिव, और यहाँ से जो एच डैश है, ये एच डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये एच डैश की वैल्यू हो जाएगी नेगेटिव। क्लियर है? तो यहाँ से कार्टेशियन साइन कन्वेंशन रूल समझ में आ गया, मिरर फॉर्मूला, लेंस फॉर्मूला समझ लिया। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर पर, that is human eye and the colourful world. अब इस चैप्टर में ऐसा कोई खास न्यूमेरिकल का फॉर्मूला नहीं है, सारे फॉर्मूलेज जो है बेसिकली आपके लेंस फॉर्मूले के ही फॉर्मूलाज यूज होते हैं। बस इसमें कुछ दो कॉन्सेप्ट्स हैं, दो लॉज हैं, स्कैटरिंग और आपका डिस्पर्जन। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होती है, ठीक है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए कि when white light from the sun enters the earth at uh, Earth's atmosphere, the light gets scattered. That is, the light is spread in all direction by the dust particle, free water molecule and the molecule of the gases present in the atmosphere. अब लाइट कहाँ से आती है? आपके स्पेस से, सन से। वो लाइट हमारे अर्थ तक पहुंच रही है थ्रू रेडिएशन। अब अर्थ में एटमॉस्फेयर है, उस एटमॉस्फेयर में गैसेस हैं, वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, इन सारे मॉलिक्यूल्स से टकरा कर ये जो लाइट है ना वो स्कैटर्ड हो जाती है, है ना। जैसे प्रिज्म में स्कैटर्ड होती है उसी तरीके से इसमें भी स्कैटर हो जाती है। इसके स्कैटरिंग को ही, क्योंकि लाइट इसके स्कैटरिंग की वजह से ही जो आपका स्काई है वो ब्लू नजर आता है, क्योंकि वायलेट की आपकी सबसे ब्लू और वायलेट की वेवलेंथ कम होती है, जिस वजह से वो सबसे ज्यादा फैल जाता है, स्कैटर्ड ज्यादा हो जाएगा, जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी वो कम स्कैटर्ड होता है। क्लियर है ना? तो स्कैटरिंग फिनोमिना की वजह से ही आपका सनसेट और सन डिले के टाइम पर आपको जो सनराइज और सनसेट के टाइम पर जो आपको रेड आसमान दिखता है वो भी उसका कारण है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपका जो ब्लू स्काई है वो भी इसी फिनोमिना के कारण होता है। और क्यों आपकी लाइट फैल जाती है? क्योंकि वो दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ में कहीं ना कहीं जा कर के टकरा जाती है, कुछ इस तरह से। जैसे सनलाइट आई, ये सारे एटमॉस्फेरिक पार्टिकल से टकराती है और स्कैटर्ड हो जाती है। तो लाइट का यहाँ वहां फैल जाना, ठीक है, ये क्या कहलाता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट, जिसके एग्जाम्पल्स मैंने आपको अभी समझाए हैं। क्लियर है? अब है डिस्पर्जन ऑफ व्हाइट लाइट। तो डिस्पर्जन ऑफ व्हाइट लाइट का क्या मतलब होता है? डिस्पर्जन ऑफ व्हाइट लाइट का मतलब होता है scattering of white light is known as dispersion. मतलब स्कैटरिंग को डिस्पर्जन भी कह सकते हैं, बट लाइट का अपने सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाना, ठीक है, व्हाइट लाइट का अपने सेवन कलर में स्प्लिट हो जाना डिस्पर्जन ऑफ लाइट कहलाता है। क्या कहलाता है? डिस्पर्जन ऑफ लाइट। क्लियर है? So when the white light splitted into its seven colours it is known as the dispersion of light. तो ये दो फिनोमिना है, ठीक है, जिसकी वजह से रेनबो फॉर्मेशन होता है। ये भी हम अपने आंसर्स में, ये एक तरीके का लॉ है जिसे आपको थोड़ा सा याद रखना है।
क्लियर है? अब इसके बाद सीधे हम इलेक्ट्रिसिटी पर आ जाएंगे जिसमें सबसे ज्यादा फॉर्मुलेज हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी का सबसे पहला फॉर्मूला क्या है जो कि आपको इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन से मिलता है। So what is electric current? The flow, the rate of flow of charge with respect to time is electric current. तो अगर चार्ज Q है और टाइम t है तो उस हिसाब से आपको करंट की वैल्यू कैसे मिल जाएगी? I equals to Q by T से। Q की यूनिट होती है, चार्ज की जो यूनिट होती है वो होती है कूलम्स, वेयर टाइम की यूनिट होती है सेकंड्स। तो इस तरह से हम करंट की यूनिट फाइंड आउट कर सकते हैं, that is 1 ampere which is equals to 1 coulomb upon 1 second. आपको कई बार कन्वर्जन भी पूछे जा सकते हैं, जैसे कि मिली एम्पियर या फिर हम कहें micro ampere. So how you will convert the milli ampere into amperes? Simply milli की जगह पर आपको लिख देना है 10 to the power minus three and in place of micro you can, मतलब you should write 10 to the power minus six. आप बस इसी तरीके से मिली एम्पियर से एम्पियर में, माइक्रो एम्पियर से एम्पियर में कन्वर्जन कर सकते हैं। नाउ कूलम, तो व्हाट इज कूलम? तो coulomb is the unit of charge, है ना। एंड एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. मतलब एक कूलम के ऊपर इतना, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर इतने कूलम चार्ज जो है वो प्रेजेंट होता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है because it is very very important जब आप आगे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं quantization, that is Q equals to N E. अगर मुझे नंबर ऑफ चार्ज, अ, या फिर निकालना है तो वो कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं? हम निकाल सकते हैं Q equals to N into E से, जहां पर N होते हैं number of electron and E क्या है, charge on one electron, which is जैसा अभी मैंने बताया 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही चार्ज का आप उनसे अगर मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, तो आपको क्या मिल जाएगा, उसको टोटल नंबर ऑफ चार्ज मिल जाएगा। मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज को मल्टीप्लाई कर दो, Q की वैल्यू, चार्ज की वैल्यू हम यहाँ से पता कर सकते हैं। अब इसके बाद हमने पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में पढ़ा था। तो पोटेंशियल, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल की अगर मैं बात करूं तो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल क्या होता है? Work done to bring a unit positive charge from the field of another, uh, from the infinity to the field of another charge. ये क्या होता है आपका इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल होता है। क्लियर है? तो आपने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर आपने वर्क डन किया। किसके ऊपर वर्क डन किया? आपने यहाँ पर चार्ज के ऊपर वर्क डन किया। क्लियर है? तो इस हिसाब से आपको यहाँ पर एक फॉर्मूला मिला V equals to W by Q। Clear है? वर्क डन किसके ऊपर किया है? चार्ज के ऊपर। तो सबसे पहले तो पोटेंशियल, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल का फॉर्मूला यहां से निकल के आता है V equals to W by Q। मतलब हम यहां से अगर वर्क की भी अगर यूनिट निकालना चाहें तो वो भी निकाल सकते हैं। तो which is again a very important formula जो कि आपको कई सारे न्यूमेरिकल्स में पूछा जा सकता है।
क्लियर है? अब यहाँ से अगर इसकी यूनिट की बात की जाए तो वोल्ट होती है। क्लियर है? अब बात किया जाए पोटेंशियल डिफरेंस की, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? दो पॉइंट के बीच की बात की जाती है। तो work done to bring a charge from one point to another is the potential difference. Simple. उसका फॉर्मूला भी आपको V equals to W by Q से ही लेना है, है ना। डिफरेंस में कई बार V1 minus V2 भी पूछा जा सकता है। Okay, so V1 minus V2 is also the potential difference between the two points, लेकिन उस केस में दोनों ही पर अलग-अलग पोटेंशियल आपको दिया हुआ हो। आगे चलेंगे तो आपको पढ़ना है फिर रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस क्या होता है? तो resistance is the property of material due to which it opposes the flow of current, where resistor is the element. और रेजिस्टर एलिमेंट अगर आप किसी सर्किट में लगा रहे हो, मतलब कि आप उसमें रेजिस्टेंस की जो प्रॉपर्टी है उसे बढ़ा रहे हो, है ना। तो कंफ्यूज नहीं होना, दोनों के ही यूनिट ओम है, दोनों का ही काम एक ही है। अगर रेजिस्टेंस की बात की जाए, रेजिस्टर्स की बात की जाए, तो ये या तो आपके सर्किट्स में सीरीज में कनेक्टेड होते हैं या पैरेलल में कनेक्ट होते हैं। सीरीज में कनेक्शन का मतलब होता है कुछ इस तरह से। अगर बहुत सारे रेजिस्टर सीरीज में, और मैं आपसे बोलूं कि टोटल रेजिस्टेंस बताइए मुझे कि कितना हो गया अब आपके सर्किट का, तो आप कैसे करेंगे? आप इन सबको जोड़ेंगे ही, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन कैसे जोड़ेंगे? डायरेक्ट जोड़ सकते हैं क्या? तो बिल्कुल, अगर सीरीज रेजिस्टर्स, रेजिस्टर्स जो है वो सीरीज में है तो आप उन्हें बेशक डायरेक्ट जोड़ सकते हैं। R one plus R two plus R three कर जी, कर दीजिए तो टोटल रेजिस्टेंस मिल जाएगा, जिसको आप आर इफेक्टिव, आर इक्विवेलेंट या फिर आर टोटल भी कह सकते हो। क्लियर है? अब दूसरा केस होता है कि अगर रेजिस्टर्स इस तरह से कनेक्टेड है तो क्या हम इन्हें डायरेक्ट जोड़ दें? नहीं, इस कनेक्शन को कहा जाता है पैरेलल कनेक्शन। और पैरेलली अगर डायरेक्शन में आपके रेजिस्टर्स कनेक्टेड हैं तो उस केस में इन्हें कैसे आप टोटल या इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकालेंगे? तो इस केस में आपको one upon R E effective equals to one R equivalent, R total भी लिख सकते हो, जैसा मैंने अभी आपको बताया। ये क्या, क्या हो जाएगा इसका value, one upon R one plus one upon R two plus one by R three. अब इसके बाद हमने पढ़ना था ohm's law. तो ohm's law क्या कहता है, ठीक है। So Ohm's, according to Ohm's law the current flowing through any electrical circuit is directly proportional to the voltage applied across it. Okay, तो V is proportional I होता है और V is proportional to I से, ठीक है, या फिर हम इसे I proportional to V भी लिख सकते हैं। अगर हम इससे एक रिलेशन देखें तो हमें क्या मिलेगा, V is proportional to I से इक्वल का साइन लगाएंगे, I इंटू आर मिलेगा, जहां पर आर है आपका रेजिस्टेंस। क्या है ये आर? रेजिस्टेंस है, ठीक है। क्या ये ohm's law <clears throat> सभी में एप्लीकेबल होता है? तो नहीं, आ, आ, ऐसे सभी में एप्लीकेबल नहीं होता है ohm's law, ठीक है। तो नॉन ओमिक रेजिस्टर्स में ohm's law एप्लीकेबल नहीं होगा, लेकिन जितने भी ओमिक रेजिस्टर्स हैं उनमें ohm's law एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ से हमें एक फॉर्मूला और मिल गया ohm's law की मदद से, जिससे हमें एक नई क्वांटिटी मिली जिसको कहते हैं रेजिस्टेंस, और इसकी यूनिट क्या होती है, ओम्स, जिसे हम इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं।
क्लियर है? देन उसके बाद हम रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं, तो किसी भी चीज़ का रेजिस्टेंस जो है किसी भी मटेरियल का, वो किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो यहाँ से हमें रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी मिली R equals to rho L by A, which is again a new formula. And according to this, the resistance of any electrical uh, material या फिर any material is uh, depends upon the length of the material or the area of cross section and plus resistivity. अब यहाँ पर रो ये जो वर्ड लिखा हुआ है इसे हम कहते हैं रेजिस्टिविटी। अब रेजिस्टिविटी से भी रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जैसे जो रेजिस्टिविटी है, क्या लेंथ बढ़ाने से या एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ाने से रेजिस्टिविटी पर इफेक्ट पड़ेगा? नहीं, रेजिस्टिविटी सिर्फ और सिर्फ मटेरियल पर डिपेंड करती है, किस टाइप का मटेरियल है उस हिसाब से उसकी रेजिस्टिविटी होती है। एल और ए क्या है बेसिकली, एल और ए लेंथ और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, इनके बढ़ाने घटाने से रेजिस्टिविटी पर इफेक्ट नहीं पड़ता। दूसरी चीज, अगर रेजिस्टेंस की बात की जा रही है तो डेफिनेटली अगर आप मटेरियल को चेंज कर दोगे तो भी रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा, अगर आप लेंथ को चेंज करोगे तो भी रेजिस्टेंस चेंज होगा, एरिया को चेंज करोगे तो भी चेंज होगा। लेंथ को बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ेगा, एरिया को बढ़ाने से, क्योंकि ये रेसिप्रोकल में लिखा हुआ है, तो अगर आपने एरिया को इंक्रीज कर दिया दैट मीन्स कि आप रेजिस्टेंस को कम कर देंगे। क्लियर? चलिए, तो यहां से एक और फॉर्मूला हमने देखा R equals to rho L by A। अब और बाकी के कौन कौन से फॉर्मूलेज हैं, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्मूले हैं जो कि हमने आगे पढ़े हुए हैं, उसी से ही निकले हुए हैं। जैसे कि हमने V equals to W by Q किया था, जैसे W equals to Q by V भी लिख सकते हैं, ठीक है, जिसकी यूनिट क्या हो जाएगी, जूल्स हो जाएगी, बिकॉज हम वहां पर किसकी बात कर रहे हैं, वर्क डन की बात कर रहे हैं। Work done is the energy, work को करने में एनर्जी की जरूरत पड़ती है और एनर्जी की यूनिट्स क्या होती हैं, जूल्स होती हैं। Okay, and also we can write Q equals to I by T। तो हम यहाँ पर Q की जगह अगर I by T लिख देंगे तो W की इक्वेशन क्या हो जाएगी, uh, V into I into T। अगर V और I है और अगर मैं V की जगह I into R लिख दूं तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, I square R into T। Clear है, जिसको हम हीट भी कहते हैं, जो कि जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग से हमें मिलता है। अब ये हीट हो या फिर वर्क डन हो, they all are the form of energy, because energy can neither be created nor be destroyed. Energy एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती रहती है, ठीक है। तो इन सब की यूनिट्स क्या होगी, इन सब की जो यूनिट्स है वो जूल्स होगी। आप किसी भी एक चीज का फॉर्मूले का यूज कर सकते हैं। क्लियर है? Now the Joule's law of heating क्या कहता है, according to Joule's law of heating, H is directly proportional to I square, H is directly proportional to R and H is directly proportional to T। तो मतलब क्या हुआ कि किसी भी सर्किट में अगर हीट प्रोड्यूस हो रही है तो वो उसके करंट का स्क्वायर कर दो उतनी प्रोड्यूस होती है, रेजिस्टेंस पर डिपेंड करती है और टाइम पर डिपेंड करती है। क्लियर है? देन उसके बाद हम आ जाते हैं इलेक्ट्रिकल पावर पर। तो इलेक्ट्रिकल पावर क्या कहती है, इलेक्ट्रिकल पावर होती है P equals to W into W by T। ठीक है, पावर को कैसे निकाल सकते हैं, P equals to W by T लिख सकते हो आप इसे। ठीक है, पावर ये होती है। और, और हम इसे क्या लिख सकते हैं, तो P को अगर हम W की जगह पर क्या लिख दें, V डब्ल्यू की जगह पर अगर आप V इंटू आई लिख देंगे, ठीक है, तो भी ये आप इसे लिख सकते हैं, इसे W है, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देते हैं। अब यहाँ से पिछले फॉर्मूले से, है ना, कैसे आई है पावर, कैसे आई ये देखिए। पिछले फॉर्मूले से मैंने आपको बताया कि W इक्वल्स टू क्या होता है, Q इंटू वी, या फिर मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, W equals to V I into T, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर देखूं, ये लिखूं V equals to W by Q, ठीक है। Q की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, I इंटू टी लिख सकती हूँ। अब ये I इंटू टी कहाँ से आया, तो भाई I इक्वल्स टू क्या था, Q बाई टी था, इससे आ गया। चल तो फिर मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, V equals to W I into T, है ना। अब मुझे W निकालना है तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, V I T W लिख सकती हूँ। और क्या लिख सकते हैं हम इसे, है ना, तो V इंटू आई क्या होता है, पावर होता है, तो P इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, W बाई टी हो जाएगा। तो मतलब कि कान इधर से पकड़ो उधर से पकड़ो, हर जगह से आप ये आंसर लेके आ सकते हो। तो एक फॉर्मूला ये भी होता है, P equals to W by T भी होता है। अब अगर आपको एग्जाम में मान लीजिए नहीं याद आ रहा है यार, ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको तो ये पता है ना कि P इक्वल्स टू, बस ये याद रखो कि V इक्वल्स टू होता है W बाई Q, इससे आप पावर भी निकाल पाओगे और आप इससे वर्क डन भी निकाल पाओगे, है ना, जैसे मैंने भी आपको बताया। अब इसकी जगह पर आप कुछ भी फॉर्मूला रखते जाओगे तो आपको अलग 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 तरीके से पावर की वैल्यूज मिलती जाएगी, ठीक है। चलिए अब इसके बाद आखिरी चैप्टर, आखिरी चैप्टर में क्या-क्या लॉज थे, तो सबसे पहला तो आपके मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के कुछ लॉज थे। जैसे सबसे पहले पोल्स ऑफ मैग्नेट, तो मैग्नेट में दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है, ठीक है। अब मैग्नेटिक पोल्स जो हैं वो हमेशा पेयर्स में एग्जिट करते, एग्जिस्ट करते हैं। मतलब अगर मैं इसको बीच में से कट भी कर दूंगी ना, तो अगर इसके दो पीसेस मिले तो उसमें भी एक नॉर्थ क्रिएट हो जाएगा, एक साउथ क्रिएट हो जाएगा, है ना। और छोटे पीसेस कर दूंगी तो जितने पीसेस आप करोगे आपको हमेशा दो पोल ही मिलेंगे, एक नॉर्थ पोल मिलेगा और एक साउथ पोल मिलेगा। अब अगर आपने किसी बार मैग्नेट को फ्रीली ऐसे सस्पेंड कर दिया है तो वो किस डायरेक्शन में हो जाता है, वो आपके ज्योग्राफिकली नॉर्थ की तरफ और ज्योग्राफिकली साउथ की तरफ इस तरह से ये कैसे होते हैं, अरेंज हो जाते हैं। लेकिन एक्चुअल में जो आपका ज्योग्राफिकली नॉर्थ है वो एक्चुअल में क्या है, साउथ है, है ना। नहीं तो क्या होता है कि आप देखो बच्चे सोचेंगे कि मैम ये नॉर्थ है और ये साउथ है, लेकिन मैग्नेट को जब आप इस तरह से सस्पेंड कर रहे हो तो वो कैसे, किस तरह से अरेंज हो जाती है, इस तरह से अरेंज हो जाती है ना। ये नॉर्थ नॉर्थ की तरफ, साउथ साउथ की तरफ एडजस्ट हो जाता है फ्रीली अगर आप मैग्नेट को टांगोगे तो। लेकिन हमने रूल क्या पढ़ा हुआ है, नॉर्थ नॉर्थ रिपेल करते हैं और साउथ साउथ रिपेल करते हैं, तो इस हिसाब से तो इनको इस तरह से एडजस्ट नहीं होना चाहिए था।
लेकिन बच्चों ये जो नॉर्थ है वो एक्चुअल में आपका ज्योग्राफिकली नॉर्थ है, लेकिन अर्थ का जो एक्चुअल है यहाँ पर साउथ पोल है, और अर्थ के अंदर जो मैग्नेट है उसका एक्चुअल नॉर्थ पोल कहाँ है, यहाँ है। ये तो ज्योग्राफी के अकॉर्डिंग, हमारी दिशाओं के अकॉर्डिंग हमने नॉर्थ और साउथ किया हुआ है, ठीक है। तो ये साउथ है और ये नॉर्थ है। क्लियर हो गया आप सभी को? चलिए, तो यहाँ से ये पॉइंट हमें समझ में आ गया कि क्यों इस तरह से फ्रीली सस्पेंड होती है। क्लियर? अब है लाइक पोल्स एक दूसरे को रिपेल करते हैं, अनलाइक पोल अट्रैक्ट करते हैं। Magnet force, magnetic force between two magnet is greater than when the distance between these magnet is lesser, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है? तो ये देखिए कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जितनी ज़्यादा पास होती है उतना ज़्यादा वहाँ पर उस, उनकी पावर बढ़ जाती है, उनका जो फील्ड का स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाता है, है ना। जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स एक दूसरे से दूर होती हैं तो उनका जो पावर है वो कम हो जाता है। तो जब आप इनको पास में रखोगे ना तो ज़्यादा पास आ जाएंगी सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और इसलिए ज़्यादा स्ट्रेंथ वहाँ पर बन जाती है, और दूर करोगे तो ये लाइंस भी दूर हो जाएंगी, इनके दूर हो जाने से स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में क्या-क्या बातें याद रखनी है? तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में जो बातें आपको याद रखनी है वो ये है कि they never intersect each other, वो कभी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती, वो हमेशा क्लोज लूप बनाती हैं और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती हैं, ठीक है। अब मैग्नेट क्या है, एक तरीके से आप उसे कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Magnet is defined as an object which is capable of producing magnetic field and attracting unlike poles and repelling like poles. Clear है? Magnet are the substances which have the property of attracting small pieces like iron, nickel, cobalt, and this property of attraction is called the magnetism. तो मैग्नेटिज्म का लॉ अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे? यही बोलेंगे आप कि the property of attraction of magnet is called the magnetism and magnetism is mediated by magnetic field. किसके द्वारा ये बनता है? मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा बनता है। अब इस चैप्टर में जब आप पढ़ोगे तो आपको एक लॉ पढ़ना है जिसका नाम है Fleming right hand thumb rule, है ना। थंब लगाना बहुत जरूरी है क्योंकि फ्लेमिंग राइट हैंड रूल भी होता है और फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल भी होता है, but we are specifically talking about Fleming's right hand thumb rule. तो राइट हैंड थंब रूल क्या कहता है कि अगर मेरे पास एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, उस तरह से अगर मैं उसे होल्ड करती हूँ और अगर थंब डायरेक्शन ऑफ करंट को इंडिकेट कर रहा है तो ये मेरी बाकी की जो फिंगर्स हैं जो सर्कुलरली इस तरह से मुड़ रही हैं, they it will represents the direction of the magnetic field. ये आपकी डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करता है। Okay, so if we hold, very very important, आपसे पूछा जा सकता है definitely. Okay, so if we hold a current carrying a straight conductor in a right hand in such a way that the thumbs points towards the direction of the current, then our four fingers, then our fingers will wrapped around the uh, conductor in the direction of the field lines of the magnetic field, and this is known as the left hand thumb rule. Now right hand thumb rule. तो right hand राइट हैंड थंब रूल को हम कॉर्क स्क्रू रूल भी कहते हैं। अब अगर ये एक स्क्रू है जिसका जो निब है अगर वो डायरेक्शन ऑफ करंट है, तो जिस डायरेक्शन में ये जो स्क्रू है वो किसी भी चीज़ में फिट हो रहा है उसकी वो डायरेक्शन, मतलब कि आप किसी चीज़ में स्क्रू लगाते हो तो वो फिट होता है या लूज होता है, तो जिस डायरेक्शन में फिट हो रहा है ना वो डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होती है। ये कॉर्क स्क्रू रूल से भी हम direction of magnetic field and current को बताते हैं। तो this rule is also called the Maxwell's corkscrew rule. If we consider ourselves driving a corkscrew in a direction of the current, then the direction of rotation of corkscrew is the direction of the magnetic field, right? Now, next move on to our next topic, that is the Fleming left hand rule. अब देखिए फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल का यूज हम लोग ज़्यादा करते हैं, ठीक है, ये रूल ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो रूल है ये आपको मोटर में आप यूज़ करते हो और राइट हैंड रूल जो है ये आप जनरेटर में यूज़ करते हो। तो लेफ्ट हैंड रूल के अकॉर्डिंग अगर आप इस तरह से अपने सारी तीनों उंगलीज को, उंगलीज बोल रही हूँ, फिंगर्स को, जैसे थंब है, फोर फिंगर है, मिडिल फिंगर, इसे स्ट्रेच करते हो तो ये सब आपस में परपेंडिकुलर होती हैं। थंब इंडिकेट करता है डायरेक्शन ऑफ मोशन को, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को रिप्रेजेंट करता है आपका फोर फिंगर, एंड करंट की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है आपका मिडिल फिंगर। कुछ इस तरह से अगर आप ड्रॉ करेंगे तो, and they all are perpendicular to each other. Now Fleming's right hand rule, तो राइट हैंड रूल क्या कहता है कि अगर आप इस तरह से अपनी उंगली को स्ट्रेच करते हो, so this will be the direction of motion, this will be the direction of magnetic thrust भी आप कह सकते हैं, this will be the direction of magnetic field and this will be the direction of current, ठीक है। So from this rule, if we stretch the thumb, forefinger and middle finger of the right hand such that are mutually perpendicular to each other, if the forefinger points towards the direction of magnetic field, the thumb indicates the direction of motion and the uh, middle finger will indicate the direction of induced current. ठीक है, तो बच्चों बस यही सारे आपको फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल की भी फिर से हम बात कर रहे हैं। तो ये जितने भी रूल्स हम अभी यूज़ किए हुए हैं, ठीक है, ये सारे के सारे रूल्स ही बस आपको ध्यान में रखने हैं, यही सारे फॉर्मूलेज जो हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं, यही सब कुछ आपको बस एग्जाम में पूछा जाएगा Physics में, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो आपके पूरे पूरे जो अट्ठाईस मार्क्स है ना इस पूरे टॉपिक से, वो बिल्कुल कंफर्म्ड है, अच्छे से बस पढ़ना है और कुछ नहीं, क्लियर है। सो ये थंब का डायरेक्शन, ये फोर फिंगर का direction and the second finger will show the direction of current. अब एक और टॉपिक आता है फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, है ना। तो हमने हमारे इस बार जो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है उसमें एक लास्ट टॉपिक ऐड हुआ जिसका नाम था एसी एंड डीसी सर्किट्स। तो एसी का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है alternating current. What is this? Alternating current, है ना, and this is direct current.
अब ऑल्टरनेटिंग करंट कहाँ यूज़ होता है? हमारे घरों में जो करंट आता है वो ऑल्टरनेटिंग करंट आता है, ठीक है। अगर ऑल्टरनेटिंग करंट को ड्रॉ करोगे तो वो कुछ इस तरह से आपको मिलेगा, ठीक है। अब अगर बात करें हम डायरेक्ट करंट की, तो डायरेक्ट करंट कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। आपको कैसा मिलेगा? टाइम के रिस्पेक्ट में एक जैसा। डायरेक्ट करंट का यूज़ आप कहाँ पे करते हो? तो जैसे एसी है, ठीक है, या आपके टीवी है, है ना, या मिक्सर है, इन सभी में एसी का यूज़ करते हो। वाइल डीसी का यूज़ कहाँ कहाँ करते हो आप? तो जितनी भी बैटरी ऑपरेटेड सिस्टम्स होते हैं उन सभी में, है ना, उन सभी में आप किसका यूज़ करते हो? आप उस सभी में डीसी का यूज़ करते हो, ठीक है। अब ऑल्टरनेटिंग करंट में ये जो चीज़ होती है ना, इसे कहा जाता है टाइम पीरियड। क्या बोलते हैं बच्चों इसको? टाइम पीरियड, है ना। टाइम पीरियड मतलब कि ये एक साइकिल कहलाती है। ये क्या कहलाती है? एक साइकिल, है ना। ऊपर से नीचे आई, नीचे से ऊपर गई, ठीक है। मतलब कि जीरो से मैक्सिमम, फिर जीरो, फिर नेगेटिव, फिर जीरो। तो इसे क्या कहते हो आप? वन साइकिल। तो ये क्या है? टी क्या होता है? टाइम पीरियड, है ना। तो टाइम पीरियड क्या होता है? Time required to complete one cycle, ठीक है। तो एफ इक्वल्स टू क्या होता है? वन बाय टी, ठीक है। जितना टाइम पीरियड आपके एक एफ इक्वल्स टू क्या होगा? वन बाय टी, है ना। तो टाइम पीरियड को अगर आप डिवाइड करोगे तो उससे आपको फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है? Number of cycle per second. एक सेकेंड के अंदर आपके कितने नंबर ऑफ इस तरीके की साइकिल्स जाती हैं, उसी को आप क्या कहते हो? फ्रीक्वेंसी कहते हो, ठीक है। बस यही कुछ फॉर्मूलेज हैं जो कि आपको पूरी Physics में यूज़ करना थे एग्जाम्स के लिए। बच्चों आपको सबसे पहले तो all the best. I hope आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगे। अगर हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, लाइक करिएगा, शेयर जितना ज़्यादा हो सके आप इसे करिए। आई होप आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं और आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। अगर नहीं किया है तो बच्चों करिए, क्योंकि एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको सारी ही क्लासेस के ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, प्लस साथ ही साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे सी यू ई टी जो नया आया हुआ है, जे ई, NEET, क्लैट, इन सबकी ऑनलाइन प्रिपरेशन करवाई जाती है, ठीक है। तो देरी बिल्कुल नहीं करना है, अभी सब्सक्राइब करें। और अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में और कुछ लाइव सेशंस के साथ आपके एग्जाम की तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।